हेलो बच्चों, आज मैं आपको जर्मिनेशन प्रोसेस के बारे में बताऊंगी। हम कई तरह के फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स खाते हैं, जैसे मैंगो, एप्पल, वाटरमेलन, पपाया। जब हम इन फ्रूट्स का टेस्टी पार्ट खा जाते हैं तो क्या बचता है? सीड्स। क्या हम सीड्स खाते हैं? नहीं। तो क्या सीड का कोई काम नहीं होता है? इन्हें फेंक देना चाहिए? नहीं। इन सीड्स के अंदर बेबी प्लांट होता है जो सो रहा होता है। इस बेबी प्लांट की प्रोटेक्शन के लिए, इसको बचाने के लिए इसके चारों तरफ एक हार्ड सीड कोट होता है। आपने देखा है ना मैंगो का सीड, जो उसका बीज होता है हार्ड होता है, जो एप्पल का सीड होता है वो भी हार्ड होता है ना। इसलिए हार्ड होता है क्योंकि अंदर जो बेबी प्लांट है वो उसकी रक्षा कर सके, उसको बचा सके। जब हम इस सीड को सॉइल में सो करते हैं, यानी गमले में मिट्टी का गड्ढा बनाया और उसके बीच में ये सीड को डाल दिया, उसके ऊपर से फिर से मिट्टी डाल दी, उसको पानी देते हैं, उसको बाहर अच्छी सी रोशनी में रखते हैं ताकि उसको प्रॉपर एयर और सनलाइट मिल जाए। तो क्या होता है, जो ये सीड कोट होता है ना, ये सॉफ्ट हो जाता है और सीड कोट के अंदर जो बेबी प्लांट है वो जग जाता है और वो धीरे धीरे ग्रो करने लगता है। और जब वो बड़ा होने लगता है तो जो बेबी प्लांट है वो सीड कोट के बाहर आ जाता है और ये धीरे धीरे बड़ा होके क्या बन जाता है, बिग प्लांट बन जाता है। बेबी प्लांट को जगाने के लिए और ग्रो करने के लिए हमें क्या क्या चाहिए होता है? सनलाइट यानी सूरज की रोशनी, वाटर यानी पानी, एयर यानी हवा, सॉइल यानी मिट्टी। और जब सीड से बेबी प्लांट बाहर निकलता है और ग्रो करता है, उसी प्रोसेस को हम जर्मिनेशन।